हेलो दोस्तों, welcome to my new vlog. Good morning friends, कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। सुबह का सात बज गया है। ये मेरे दो बच्चे हैं, इन लोगों को मैं अभी दूध और रोटी खिला रही हूँ। आज कल इन दोनों की तबीयत अच्छी नहीं रहती है। ऋषिका है मेरी बेटी छोटी, उसको खांसी हो गई है और इनको फीवर और कल वॉमिटिंग भी बहुत ज़्यादा कर रहा था, तो कल मेरा ब्लॉग भी नहीं आ पाया क्योंकि कल मैं उसको हॉस्पिटल लेके गई थी। तो आज तो उन दोनों की तबीयत अच्छी है और ये देखो अच्छे से चाय नाश्ता कर रहे हैं, मस्ती में हैं ये दोनों, आप देख सकते हो। दोस्तों आप लोगों मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और व्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो कर दीजिएगा। ये दोनों अभी चाय नाश्ता कर लिया है। अभी मैं इन दोनों को दवाई पिला देती हूँ क्योंकि इन दोनों की दवाई भी अभी चल रही है। अच्छी तबीयत नहीं रहती है ना, इसलिए दवाई पिलाना ज़रूरी है। और दवाई पिलाने में भी, पीने में भी इन दोनों को कोई भी आ, वो दिक्कत नहीं है, बिंदास ये दोनों मस्ती में ही दवाई पी लेते हैं। आप देख सकते हैं कैसे अच्छे से दवाई पी रहे हैं। और टैबलेट भी दी हुई है तो उसको घुलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो वेट भी कर रहे हैं। और उसकी तो मेडिसिन चलती है। कभी-कभी ऐसा भी होता है मेरे दो बच्चों के बीच में कि ये कृषि की मेडिसिन लाए तो वृषिका को भी चल जाती है और वृषिका की लाए तो कृषि को भी चल जाती है। और बहनों दोनों का सिम्टम सेम होता है तो मैं दोनों को एक ही साथ एक ही की मेडिसिन पिला देती हूँ। तो आज भी मैंने यही किया है क्योंकि कृषि को हॉस्पिटल लेके गई थी और आके देखा तो ऋषिका की तबीयत भी थोड़ी ख़राब ही थी, तो रात को भी मैंने उसको दवाई पिला दी थी और अभी भी उसको दोनों को दवाई पिला रही हूँ। आज मेरे को घर साफ़ करने का है, तो और कल हमारे घर में एक छोटा सा था वो भजन रखा है, तो आज हम पूरा घर साफ़ कर रहे हैं। अब ये हो गया इन दोनों का। और जो पी लेता है और मैं बोलती हूँ वेरी गुड, ऐसा नहीं बोलूँगी तब तक उन दोनों को अच्छा नहीं लगता, तो उसके लिए भी मेरे को उन दोनों को खुश रखने के लिए सब मैं कर लेती हूँ। अब हो गया इन दोनों को, अब ये खुशी खुशी पी लेंगे।
आप यहाँ देख सकते हो इन ये कृषि है ना, तो कभी कभी उसकी ख्वाहिश होती है कि ये वाला झूला चाहिए इसको, और कभी कभी ऐसा लगता है कि ये वाला झूला चाहिए। तो दो तीन दिन में तो मेरे को ये साड़ी बोलते हैं ना, वो साड़ी जो भी है वो चेंज करना ही पड़ता है क्योंकि वो फाड़ देता है उसको। और अभी ये ऋषि का इस झूले में झूलेगी ना तो उसको यही झूला चाहिएगा। तो आप देख सकते हो मैं आज यहाँ पे थोड़ा साफ़ सफाई कर लेती हूँ। और हमारे घर में वो डेढ़की है ना, वो बहुत ज़्यादा घूमती रहती है। तो पहले तो मैं इन सबको ऐसे निकाल देती हूँ, अच्छे से निकालूंगी, धीरे धीरे निकल जाएगी, लेकिन वापस आएगी। दरवाज़ा सब खुला रहता है तो आ जाएगी। और बंद भी कब तक करके रखे, तो वैसे तो मेरे को सब खुला खुला ही पसंद है, तो मैं खुला ही छोड़ देती हूँ, तो आ जाती है। और जब भी मेरे को लगे कि बहुत ज़्यादा हो गई है तो मैं उन सभी को निकाल देती हूँ। तो यहाँ पे मैं कचरा सब निकाल रही हूँ और साथ साथ मैं इन दोनों को भी निकाल रही हूँ। ये देखो, आप देख सकते हो मैं इन दोनों को निकाल रही हूँ। एक ऋषि को है ना ये सब देखना और इन डेढ़ की इस आ, वो घर में आती है तो इन लोगों के साथ खेलना वो सब बहुत पसंद है, लेकिन वो पकड़ नहीं जाता है तो मैं उन लोगों को पकड़ने नहीं देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने कचरा सब निकाल लिया है। अभी इन दोनों को, मेरे दो बच्चे हैं नहीं, उन लोगों को वो आंगनवाड़ी जाने का टाइम भी हो गया है। तो पूरा घर साफ़ करने में मेरे को एक घंटा तो लग ही जाता है, क्योंकि ऊपर से वो करोड़िया जाड़ा बनाता है, वो सब निकालने का ये सब है तो हो गया अभी। और ये दोनों जाएंगे उसके बाद ही मेरा सब काम स्टार्ट होगा। इन दोनों को अभी मैं फ्रूट खिला देती हूँ। और आज तो ये सब खा रहे हैं, कल तो ये दोनों ही नहीं खा पा रहे थे, लेकिन ऋषिका तो खेल रही थी, इसलिए मैंने उसको हॉस्पिटल लेके नहीं गई। कृषि को ही लेके जाना पड़ेगा क्योंकि उनकी वॉमिटिंग ही बंद नहीं हो रही थी। तो आज तो ये कैसे बिंदास खा रहे हैं। अभी मेरे बच्चे खुश रहते हैं ना तो उनके साथ साथ मैं भी खुश रहती हूँ। आप देख सकते हो मैं इन दोनों को वो दाड़म खोल के दिया, ये खा रहे हैं। अभी मैं उनको एक एप्पल भी खिलाऊंगी। मैं बार बार उन लोगों को वही बोलती हूँ, आप अच्छे से चबा चबा कर खाए, चबा चबा कर खाए, चबा के नहीं खाएगा तो पेट में दर्द होगा, ऐसा बोलती हूँ ना। तो ये दोनों कोशिश करते हैं चबा चबा कर खाने की।
फ्रूट खा लिए दोनों। अभी मैं उन दोनों को आंगनवाड़ी छोड़ के, छोड़ने जा रही हूँ। वैसे बहुत दूर नहीं है हमारे यहाँ पे आंगनवाड़ी, यहाँ पे नज़दीक में ही है। और धूप भी बहुत ज़्यादा है आजकल। और यहाँ वो दो तीनों भी साथ चले जाते, लेकिन यहाँ पे पास में ही बहुत कुत्ते रहते हैं। वो सुबह सुबह मिल्क आता है ना, वो पोटली वाला मिल्क आता है ना, वो पीने के लिए यहाँ पे कुत्ते रहते हैं। तो अभी मैं दोनों को छोड़ के आई और अभी बर्तन मांज रही हूँ। बर्तन हो जाए उसके बाद मैं कपड़े भी कर देती हूँ। आप लोग मेरा व्लॉग देख रहे हो तो प्लीज़ एक लाइक एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़। पता नहीं आजकल धूप क्यों इतनी ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है धूप। अभी मैं धूप में ही कपड़े धो रही हूँ, लेकिन अभी मैं उन लोग कपड़े सुखाऊंगी नहीं, धूप चले जाएगी दोपहर के बाद ही इन लोग उसको सुला सुखाऊंगी। आज सुबह में ऐसा हुआ कि मैंने ये दो घड़े भर के लाई पानी पीने का, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी थी। अभी मिट्टी वाला ही पानी आता है बोर में से, तो दोनों मैंने खाली कर दिया और बिजली चली गई, तो पानी नहीं था घर में था। लेकिन ये अभी इन दोनों बीमार ज़्यादा है नहीं तो मैं गर्म पानी करके ही देती हूँ। तो गर्म किया हुआ था लेकिन वैसे नॉर्मल पानी नहीं था, तो मैं कुएं में पानी लेने जा रही हूँ। पानी लेके आई, तब तक ये मेरा काम भी ख़त्म हो गया और ये बच्चे भी घर पे आ गए। तो इन दोनों को मैं अभी थोड़ा पढ़ा लिखा देती हूँ, कोशिश कराती हूँ, कोशिश करती हूँ कि इन दोनों लिखे, लेकिन वो उसको बहुत ज़बरदस्ती करनी पड़ती है मेरे को लिखवाने के लिए। अभी तो बिजली भी बार बार चली जाती है, मौसम ही बदल जाए और बिजली चली जाए, ऐसा ही होता है। दिन में तो पाँच दस बार तो बिजली जाती है आती है, ऐसा ही करता है। पढ़ाते पढ़ाते इन दोनों सो गए, तब तक मैं इन, इन दोनों के लिए नाश्ता बना देती हूँ। यहाँ पे मैं बना रही हूँ वो प्याज और हाँ प्याज का पकौड़ा बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने बेसन लिया थोड़ा और थोड़ा चावल का आटा लिया, तो क्रिस्पी बनेगा नहीं तो अच्छा लगता है। यहाँ पे मैं नॉर्मल मसाले ही यूज़ कर रही हूँ। हमारे घर में जो आ, खड़े मसाले होते हैं ना उसको पीस के ही बनाती हूँ। वैसे ज़्यादा मसाले नहीं मैं डालती इसमें, जीरा और वो धनिया का पाउडर ही डालती हूँ। और थोड़ा अजवाइन डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर दिया। ये तैयारी करके रखती हूँ और वो जागेंगे न तब मैं उन लोगों को गरम गरम ही बना के खिलाऊँगी। इसे अच्छे से मिक्स करके मैं यहाँ पे छोड़ देती हूँ।
थोड़ी देर ढक के रखते हैं। बस अब तो थोड़ी देर में तो ये दोनों भी उठ गए, तो मैं इन दोनों को पहले नहला देती हूँ क्योंकि अभी चार तो बज गया है और बहुत ज़्यादा धूप है, गर्मी तो इतनी लगती है कि बच्चे को भी सहन नहीं हो, इतनी गर्मी लगती है हमारे यहाँ पे। तो मैं इन लोगों को ठंडे पानी से ही नहा नहला रही हूँ क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है तो गर्म पानी तो वो उन लोग सह नहीं पाएंगे। तो अच्छा ये पानी तो इतना नॉर्मल ही आता है और वो थोड़ी देर वो टब में बैठे रहेंगे, तब तक मैंने चाय बना ली है। इन दोनों को चाय नहीं पिलाती हूँ, इसलिए मैं खुद ही थोड़ी चाय बना ली क्योंकि मेरे को चाय की आदत बहुत गंदी है। जब तक मैं चाय नहीं पीऊँगी तब तक मेरे को चैन नहीं पड़ेगा। तो मैंने चाय बना ली और साथ में चाय भी पी रही हूँ और ये पकौड़े भी तल रही हूँ। उसमें सोडा वगैरह कुछ नहीं डालने का, थोड़ा मैंने उसमें तेल डाला गरम करके और अच्छे से मिक्स कर लिया और पकौड़े भी बना लिए। आप देख सकते हो अच्छे से फूले फूले खिले खिले पकौड़े बने हैं और मिर्ची वाले भी मैंने साइड में थोड़े बनाए हैं। तो अभी भगवान को खिला देते हैं, उसके बाद मैं उन दोनों को खिला देती हूँ। अभी तो मौसम भी पलट गया है, ये साढ़े छः बजे का टाइम है तो ऐसा हो गया है। यहाँ पे थोड़ा अंधेरा भी दिखता है और बारिश आने का आने जैसा दिखता है। साढ़े छः सात बज गए अभी। यहाँ पे मैं करेले की सब्ज़ी बना रही हूँ। आप लोग करेले कैसे बनाते हो वो हम लोग कमेंट में बताइएगा, क्योंकि हम लोग तो ऐसे काट लिए और अच्छे से उसको भूनते हैं। ऐसे आ, करेले आधा नहीं हो जाते तब तक उनको भूनते हैं अच्छे से, और अच्छे से भून जाए उसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है, लेकिन सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो उन लोग करेलों को मैंने अच्छे से भून लिया। अभी दूसरे प्लेट में निकाल के थोड़ा लहसुन डाल के, प्याज डाल के, प्याज को अच्छे से पकने दिया। उसके बाद मैंने नमक और हल्दी और वो मसाले डाले अच्छे से और मिक्स कर करेले के साथ मिक्स कर लिया और थोड़ी देर उनको भी गर्म होने दिया। ये सब्ज़ी बना के एक हमारे जैसे ए, हम लोग जैसे बनाते हैं ना वैसे बना के आप एक बार खाइएगा, आपके बच्चे भी अच्छे से खाएंगे। करेले कड़वे भी नहीं लगते, और ज़्यादा कड़वे लगे तो अचार का जो मसाला आता है ना गुड़ और मसाले वाला, वो थोड़ा डाल देने का, तो भी बहुत टेस्टी बनती है करेले की सब्ज़ी। एक बार आप इस इस तरह बना के खाइएगा, बहुत मस्त बनती है सब्ज़ी। यहाँ पे मैं रोटियाँ भी बना रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग मेरा ब्लॉग देखना पसंद करते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं ऐसे ही न्यू वीडियो के साथ।
Take care.